प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको दीनदयाल अंत्योदय योजना, जिसे राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन भी कहा गया है, के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी देने वाला हूं। ये एक महिलाओं के लिए एक वरदान है ये योजना, और उनके जीवन स्तर को ऊंचा उठाने के लिए, आजीविका से जोड़ने के लिए सरकार द्वारा चलाई गई योजना है। और इसकी पृष्ठभूमि जो है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ग्रामीण परिवारों के लिए परिसंपत्तियों के सृजन तथा स्वरोजगार हेतु ग्रामीण विकास मंत्रालय, जो कि भारत सरकार के द्वारा 1980 में समेकित ग्रामीण विकास कार्यक्रम IRDP से शुरुआत की गई थी। इस संबंध में 1999 में इस कार्यक्रम के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण बदलाव आया, जब IRDP को स्वर्ण जयंती स्वरोजगार योजना SGSY के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। गरीबों को स्वयं सहायता समूह के रूप में संगठित करके स्वरोजगार उपलब्ध कराना नई रणनीति का मुख्य अंग बना दिया गया। स्वयं सहायता समूह अर्थात स्वयं ही अपना सहायता करने का ऐसा समूह जिसमें 10 से लेकर 20 महिलाएं इस समूह में एकत्रित होती हैं और अपने जीवन स्तर को उठाने के लिए प्रयास करती हैं। अब बात करेंगे हम राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का शुभारंभ कब हुआ। जैसे कि ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार ने 1 अप्रैल 2013 से जो योजना थी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना की पुनर्संरचना करते हुए, दोबारा सुधार करते हुए राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, जिसे NRLM भी कहते हैं, की शुरुआत की, जिसे 29 मार्च 2016 में NRLM के नाम से बदलकर DAY Deendayal Antyodaya Yojana NRLM का नाम दिया गया। अर्थात दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन कर दिया गया, जिसका कार्य मुख्य रूप से गरीबों के लिए, विशेष रूप से महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए संस्थाओं के निर्माण के माध्यम से गरीबी कम करने, कई वित्तीय व आजीविका सेवाओं का उपयोग कर पाने के लिए इन संस्थाओं को सक्षम बनाने संबंधी प्रमुख कार्यक्रम इस योजना में थे। इस विकास के लक्ष्य और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के बारे में जानकारी देना चाहेंगे कि 25 से 27 सितंबर 2015 को संयुक्त राष्ट्र शिखर सम्मेलन में, जो 2015 में समाप्त हो गए, इसलिए इन विकास कार्यों के लक्ष्यों के स्थान पर सतत विकास लक्ष्यों, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को प्राप्त करने का फैसला संयुक्त राष्ट्र शिखर सम्मेलन में लिया गया। पहला लक्ष्य जो इसका था, गरीबी के सभी रूपों की पूरे विश्व से समाप्ति।
पूरे विश्व से समाप्त करना ही गरीबी को मुख्य उद्देश्य, पहला लक्ष्य रखा गया था। इसके साथ ही आप देख रहे हैं कि NRLM का लक्ष्य क्या है। जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है उसका मुख्य उद्देश्य जान लेना चाहिए। जो हमारी माताएं बहनें हैं वो यदि इस NRLM से जुड़ने से पहले या जुड़ चुकी हैं तो उसका उद्देश्य, लक्ष्य जरूर ध्यान में रहना चाहिए। ग्रामीण गरीब परिवारों की जो स्थिति है उसको ध्यान में रखते हुए उनकी सशक्त एवं स्थायी संस्थाएं बनाकर लाभदायक स्वरोजगार एवं हुनरमंद मजदूरी वाले रोजगार के अवसर प्राप्त कराने में समर्थ बनाना है। इसलिए जिससे कि उनकी गरीबी कम हो सके, जिससे परिणाम स्वरूप उनके जीवन शैली में लगातार उल्लेखनीय सुधार हो। इसके तहत RCT के माध्यम से, विभिन्न संस्थाओं के माध्यम से प्रशिक्षण का भी एक प्रक्रिया रखी गई है, जिससे कि स्वयं सहायता समूह की महिलाएं प्रशिक्षण लेकर अपना स्वयं का रोजगार कर सकें और उनके घर में आजीविका के साधन नए नए बनते रहें और अपना आर्थिक सुधार वो कर सकें। इसके साथ ही NRLM का मार्गदर्शक सिद्धांत क्या है कि प्रत्येक संस्था या कोई भी कार्य किया जाता है उसका कोई सिद्धांत होता है। अगर वो सिद्धांत फेल हो जाता है तो जो उद्देश्य है वो भी नष्ट हो जाता है। गरीब लोगों में अपनी गरीबी मिटाने की मजबूत इच्छा शक्ति होती है, मान्यता है, सिद्धांत है, और इसके लिए उनमें भरपूर क्षमताएं भी हैं। हर गरीब लोगों की सहज क्षमताओं को उभारने के लिए उनकी सामाजिक एकजुटता के साथ साथ सशक्त संस्थाएं बनाना बहुत ज़रूरी है। तीसरा, सामाजिक एकजुटता लाने, सशक्त संस्थाओं के निर्माण और सशक्तिकरण प्रक्रिया के लिए एक समर्पित और संवेदनशील सहायता संरचना की जरूरत पड़ी थी। जानकारी का प्रचार प्रसार, जो भी योजनाएं सरकार द्वारा चलाई जाती हैं, यदि उसका प्रचार प्रसार ग्रामीण स्तर तक, ग्रामीण क्षेत्र के अंतिम छोर तक पहुंचाया जाए तो हमारी स्वयं सहायता समूह की बहनें और ज़्यादा जागरूक होंगी और आगे बढ़ पाएंगी। कौशल विकास, उनके कौशल को विकास करना, जो उनके अंदर हुनर है उसको और प्रशिक्षित करना, ऋण की सुविधा देना ताकि वो अपना स्वरोजगार कर सकें, बाजार तक पहुंच एवं आजीविका से जुड़ी अन्य सेवाएं उपलब्ध कराने से गरीब लोग स्थायी आजीविका प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि जो उत्पाद वो प्रोडक्ट बनाएंगे उसको बाजार तक कैसे पहुंचाया जाए और आजीविका से कैसे जुड़ा जाए, ये सभी सुविधाएं इस NRLM के मार्गदर्शक सिद्धांतों में आती है। और डेडिकेटेड मैन पावर क्या है इसकी, जो कि NRLM को मजबूती दे रही है अच्छे स्तर पर।
जो कि है राज्य मिशन प्रबंधन इकाई, जिसे हम SMMU भी कहते हैं, जिसमें 6 से 30 मेंबर की टीम है जो काम करती है एक प्लानिंग के तरीके से। उसके बाद आता है जिला मिशन प्रबंधक इकाई DMMU, जिसमें 8 से लेकर 10 मेंबर की टीम होती है, रिस्पॉन्सिबल होती है इस योजना के इम्प्लीमेंटेशन के लिए। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, जिला स्तर पर सभी मानकों पर निगरानी रखती है और अपने उद्देश्यों को प्राप्त किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है उस पर वॉचिंग करती है, निगरानी रखती है। इसके बाद आता है ब्लॉक मिशन प्रबंधन इकाई, जिसे हम BMMU भी कहते हैं, जिसमें 7 से लेकर 10 तक मेंबरों की टीम होती है और जो इसकी इम्प्लीमेंटेशन है इस योजना का ब्लॉक लेवल पर इसको देखती है, काम करती है। और 2 से 5 कम्युनिटी कैडर के एट ईच ग्राम, हर ग्राम पंचायत स्तर पर 2 से 5 प्रकार के कम्युनिटी कैडर्स होते हैं जो कि इसको मॉनिटरिंग करते हैं, देखते हैं। महिला स्वयं सहायता समूह, दीनदयाल अंत्योदय योजना NRLM के तहत महिला स्वयं सहायता समूहों, जिसे हम SHG भी कहते हैं, 10 से 20 महिलाओं का होता है, एक समूह होता है। विशेष SHG जैसे दुर्गम क्षेत्रों में विकलांग व्यक्ति युक्त समूह और दूरस्थ आदिवासी क्षेत्रों में बने समूहों के मामले में यह संख्या कम से कम 5 महिलाओं की भी हो सकती है। इसके साथ ही केवल विकलांग व्यक्तियों और अन्य विशेष श्रेणियों जैसे कि बुजुर्गों, ट्रांसजेंडर के साथ गठित समूहों के लिए DAY NRLM में स्वयं सहायता समूहों में पुरुष और महिलाएं दोनों हो सकते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि केवल महिलाएं ही हो सकती हैं, पुरुष भी हो सकते हैं इस योजना में। अब इसके कम्युनिटी इंस्टीट्यूशन आर्किटेक्चर क्या है इसका, जो इसको मॉनिटरिंग करता है। Monitoring sub committee, repayment sub committee, convergence sub committee, जिसे हम CLF बोलते हैं। 5 से 10 VOs मिलकर CLF का निर्माण करते हैं, जिसमें अकाउंटेंट होते हैं, बैंक सखी होती है। इसके बाद आता है 5 से 10 SHG मिलकर एक VO का स्थापना करते हैं, ग्राम संगठन का स्थापना करते हैं, जिसमें SHG के ऊपर मॉनिटरिंग होती है। और ये क्या है, VO क्या होती है, SHG monitoring sub committee होती है, बैंक लिंकेज सब कमेटी होती है, एसेट्स वेरिफिकेशन सब कमेटी होती है, सोशल एक्शन सब कमेटी होती है, उसकी निगरानी करती है। यदि किसी समूह को अपने स्वरोजगार के लिए काम आगे बढ़ाने के लिए और धन की आवश्यकता होती है तो ग्राम संगठन उसकी सहायता करते हैं।
इसमें बुक कीपर भी होता है और एक कम्युनिटी कैडर भी होता है। SHG के अंदर एक बुक कीपर भी होता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप, स्वयं सहायता समूह, जिसमें 10 से लेकर 15 मेंबर तक मिनिमम हो सकते हैं। एक आर्किटेक्चर है इसका, एक समूह को मजबूती देने के लिए। महिला स्वयं सहायता समूह, बैंक्स फॉर पुअर। सबसे पहले अगर हम SHG को लिया जाए तो विलेज फेडरेशन, इसके ऊपर क्लस्टर फेडरेशन और उसके ऊपर है बैंक। बैंक क्या करता है, क्लस्टर फेडरेशन के साथ मिलकर, विलेज फेडरेशन के साथ मिलकर SHG को न्यूनतम स्तर पर, निचले स्तर तक सहायता प्रदान करता है। और SHG capitalisation strategy क्या है, मिनिमम RF revolving fund को कहते हैं, MCP micro credit plan और CIF community investment fund. First meeting internal lending की होती है, 2 मंथ तक सेविंग अकाउंट की अपनी ओपनिंग की प्रक्रिया चलती है। 3 से 4 मंथ के अंदर समूह गठन के 3 से 4 महीने के अंदर अंदर RF revolving fund आ जाना चाहिए एक समूह के गठन के बाद। और 6 से 8 मंथ में के अंदर एक माइक्रो क्रेडिट प्लान बनाया जाता है कि कैसे कार्य हमारे समूह करेंगे और अपनी स्वरोजगार को कैसे आगे बढ़ा पाएंगे। और जैसे 6 से 8 महीने समूह गठन के हो जाएंगे तो CIF community investment fund प्रदान किया जाता है समूह को, ताकि अपने समूह को और मजबूत कर सकें। और जैसे ही 6 से 12 महीने समूह गठन के हो जाते हैं तो बैंक क्रेडिट लिंकेज के लिए फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो होती है, फर्स्ट जो प्रक्रिया होती है वो बैंक लिंकेज की होती है, जिसे हम CCL भी कहते हैं, के द्वारा समूहों को मजबूती देने के लिए, स्वरोजगार करने के लिए बैंकों के पास फाइल भेजी जाती है। और जब 24 से 30 महीने हो जाते हैं तो बैंक क्रेडिट का सेकंड लिंकेज जो होता है और स्वरोजगार समूह को मजबूती देने के लिए। और जब 36 से 40 महीने हो जाते हैं एक समूह के गठन के, तो थर्ड लिंकेज प्लान होती है जो कि समूह को आगे बढ़ा सकती है। ये स्टेप्स बाय स्टेप्स प्रोसेस है SHG को मजबूती देने के लिए। स्वयं सहायता समूह का वित्तीय सहायता। अब वित्तीय सहायता कौन कौन सी दी जाती है हमारी बहनों को? स्टार्टअप कॉस्ट 2500 रुपये प्रति SHG। परिक्रामी रिवॉल्विंग फंड भी बोलते हैं। दीनदयाल अंत्योदय योजना NRLM में MORD 3 से 6 महीने की एक न्यूनतम अवधि के लिए अस्तित्व में रहने वाले और एक अच्छी SHG को मानदंडों तथा पंचसूत्रों जैसे कि नियमित बैठकें करना, नियमित बचत करना, नियमित रूप से आंतरिक उधार लेन देन करना, नियमित रूप से वसूली करना और खाता बहियों का उचित रख रखाव करना। पंचसूत्र होते हैं बहनों, जिससे कि इसके आधार पर एक समूह हमेशा जीवित रहता है, समूह हमेशा कार्य करता है। यदि पंचसूत्र ना हो तो हमारे समूह कभी भी ढह सकता है। तो इन सिद्धांतों का पालन करना बहुत ज़रूरी है, तभी कोई बैंक भी आपकी सहायता करता है। इनका पालन करने वाले स्वयं सहायता समूहों को RF प्रदान करेगा, रिवॉल्विंग फंड। केवल ऐसे स्वयं सहायता समूह जिन्हें पहले कोई RF प्राप्त नहीं हुआ है को ही प्रति SHG कोष के रूप में 15,000 रुपये तक RF प्रदान किया जाता है। RF का उद्देश्य क्या होता है, क्योंकि अधिकतर ये भ्रांति होती है कि RF को लेकर बांट दिया जाता है, लेकिन नहीं, RF का जो उद्देश्य है उसकी संस्थागत और वित्तीय प्रबंध क्षमता को मजबूत बनाना है और समूह के भीतर एक अच्छी साख इतिहास का निर्माण करना है आपस में ही। और ये परिक्रामी लिखा है, मतलब रिवॉल्व होता रहता है, घूमता रहता है जिसको आवश्यकता होती है। सामुदायिक निवेश निधि, हम CIF कहते हैं, community investment fund. DAY NRLM के तहत सभी इंटेंसिव ब्लॉकों में चल रहे SHG को 1,10,000 रुपये CIF mission द्वारा ग्राम स्तर व क्लस्टर लेवल के फेडरेशन द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। फेडरेशनों के द्वारा उनकी निरंतरता को बनाए रखा जाएगा। फेडरेशन द्वारा उक्त CIF को स्वयं सहायता समूह को ऋण प्रदान करने के लिए सामान्य सामूहिक सामाजिक आर्थिक गतिविधियां करने के लिए उपयोग में लाया जाएगा। अपना कोई कार्य करना है, कुछ आर्थिक गतिविधियां करना है समूह को मजबूत बनाने के लिए, वो CIF का उद्देश्य यही है। रोल ऑफ the banks, क्या भी भूमिका है बैंकों की? सबसे पहले बैंक की भूमिका है एक स्वयं सहायता समूह के लिए बचत खाते खोलना, कि उसका एक हर समूह का एक बचत खाता खोला जाता है बैंक में। SHG के बचत खाते खोलना बैंकों की मुख्य भूमिका यही होती है कि सबसे महिला स्वयं सहायता समूहों की सहित दिव्यांग व्यक्तियों में SHG के फेडरेशनों के लिए खाते खोलने के साथ शुरू हो जाती है। हर BLBC meeting में आप देखेंगे कि इन खातों खोलने में बड़ी दिक्कतें आती हैं। बैंकर्स के पास वर्क ज़्यादा है तो कई बार टाइमली खाता नहीं खुल पाता, तो ये समस्याएं BLBC meeting में उठाई जाती हैं, तो इसका निराकरण होना चाहिए ताकि हमारी SHG सही प्रकार से टाइमली काम कर सकें।
अपने सदस्यों के बीच बचत आदतों को बढ़ावा देने में लगे एसएचजी बचत बैंक खाता खोलने के पात्र होंगे। बचत बैंक खाता खोलने के लिए केवल कार्यालय पदाधिकारियों का अपने ग्राहक को जानिए केवाईसी सत्यापन ही पर्याप्त होगा। पदाधिकारी कौन हो गए जी? अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष और सचिव, ये हमारे पदाधिकारी माने जाते हैं। तो मुख्य रूप से जो कहा जाता है आधार कार्ड, पैन कार्ड की जो आवश्यकता होती है वो केवाईसी सत्यापन कराना जरूरी होता है। बैंकों को खाता खोलने या लेन देन करते समय एसएचजी के स्थायी खाता संख्या, जिसे हम बोलते हैं पैन, पर जोर नहीं देना चाहिए। पैन कार्ड आजकल कुछ बैंकों में कहा जाता है कि पैन कार्ड ले आइए, तो केवल 3 व्यक्तियों जो पदाधिकारी हैं उनके पैन कार्ड हो उससे भी खाता खोला जा सकता है, प्रत्येक मेंबर को देने की आवश्यकता नहीं है। और यदि ना हो तो फार्म नंबर 60 फिल करवा देना चाहिए। इसकी जानकारी हर स्वयं सहायता समूह की महिला को होनी चाहिए यदि उनके पास पैन कार्ड नहीं है। बैंक द्वारा ऋण दीनदयाल अंत्योदय योजना NRLM के तहत स्वयं सहायता समूह के कई बार आर्थिक सहायता प्रदान किए जाने पर बल दिया जाता है। इससे आशा है कि इस एसएचजी को चिरस्थायी परमानेंट आजीविका शुरू करने और जीवन की गुणवत्ता को बेहतर बनाने के लिए अधिक मात्रा में ऋण पाने में सक्षम बनाने हेतु बार बार ऋण सहायता करने हेतु उनके एक समयावधि टाइमलाइन तक मदद करना चाहिए जब तक वो आत्मनिर्भर ना बन जाए। स्वयं सहायता समूह के आवश्यकताओं के आधार पर या तो मियादी ऋण, टर्म जो लोन होते हैं, या कैश क्रेडिट लिमिट या दोनों प्राप्त कर सकते हैं। आवश्यकता के समय एसएचजी के चुकौती, रीपेमेंट और व्यवहार और परफॉर्मेंस के आधार पर पहले से बकाया ऋण होने के बावजूद भी अतिरिक्त ऋण स्वीकृत किया जा सकता है। स्वयं सहायता समूहों को ध्यान देना चाहिए कि हम बैंक से जो भी ऋण लेते हैं, जो भी धन जमा करते हैं, उस पर लेन देन सही प्रकार से टाइमली करते रहें। बैंक से यदि कोई ऋण लिया गया है तो टाइमली चुकाएं ताकि भविष्य में बैंकर्स से अच्छे संबंध बन सकें और हमारे आगे के ऋण टाइमली हो सकें। अब आता है अगला चरण, व्यक्तिगत एसएचजी सदस्यों और एसएचजी को ऋण संबंधी मानदंड, ऋण का लाभ उठाने हेतु स्वयं सहायता समूहों के लिए पात्रता मानदंड। क्या पात्रताएं हैं, इसकी जानकारी होनी चाहिए। एसएचजी कम से कम उनके पिछले 6 महीनों की खाता बहियों के अनुसार सक्रिय रूप में अस्तित्व में होने चाहिए, न कि बचत खाता खोलने की तिथि से। सक्रियता बहुत ज़रूरी है।
पंचसूत्र में बताया गया था कि खातों में लेन देन, जमा वापसी, जो हम धन लेते हैं उसकी जमा भी होना चाहिए, तो उसकी सक्रिय खाता होना चाहिए और SHG के पंच सूत्रों का पालन करने वाले होने चाहिए, अर्थात नियमित बैठकें करने चाहिए, नियमित बचत करना चाहिए, नियमित रूप से आंतरिक उधार लेना चाहिए, समय पर चुकौती करना चाहिए और खाता बहियों का रख रखाव करना चाहिए। BLBC meetings में हम जाते हैं तो वहाँ देखते हैं कि अधिकतर बैंकर्स यही शिकायत करते हैं कि उनके रजिस्टर पूरे नहीं हैं जी, स्वयं सहायता समूहों के बैठकें वो टाइम से नहीं करते हैं, कापी रजिस्टर ही सही से नहीं भरे गए हैं, उनके हस्ताक्षर नहीं है, मोहर नहीं है। तो ये हमारी वीकनेस है, इसको दूर करना चाहिए। सभी बहनों को जानना चाहिए कि यदि 5 सूत्रों का पालन नहीं करते हैं तो हम समूह को ज़्यादा लंबे समय तक नहीं ले जा सकते। एक नियमबद्ध तरीके से अगर काम करा जाए तो हम SHG के उद्देश्यों के साथ साथ NRLM के स्थापना के उद्देश्यों का भी प्राप्त कर सकते हैं। नाबार्ड द्वारा तय ग्रेडिंग के मानदंडों के अनुसार अर्हता प्राप्त होने चाहिए। जब कभी स्वयं सहायता समूह के फेडरेशन अस्तित्व में आएंगे, बैंकों को समर्थन प्रदान करने के लिए फेडरेशन द्वारा ग्रेडिंग का कार्य किया जा सकता है। मौजूदा अकार्यक्षम इनएफिशिएंट स्वयं सहायता समूह भी यदि उन्हें पुनर्जीवित किया जाता है और वे 3 महीने के एक न्यूनतम अवधि के लिए सक्रिय बने रहते हैं तो ऋण के लिए वो भी पात्र होते हैं। कई बार होता है किसी कारणों से स्वयं सहायता समूह नहीं चल पाते। बैंक यह सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक उपाय करे कि पात्र स्वयं सहायता समूहों को दोबारा ऋण प्रदान किया जा सके। बैंकों को सूचित किया जाता है कि वे SHG के ऋण आवेदन को ऑनलाइन प्रस्तुत करने तथा आवेदन का समय से निपटान तथा निगरानी करने हेतु DAY NRLM के साथ कार्य करते हुए एक प्रणाली की व्यवस्था करें, एक सिस्टम के निर्माण करें समाज को उठाने के लिए, और मिलजुल कर ही काम करना चाहिए। विभिन्न सुविधाओं के लिए अंतर्गत ऋण की राशि, नकदी ऋण सीमा CCL बोलते हैं इसको। CCL के मामले में बैंकों को सूचित किया जाता है कि प्रत्येक पात्र SHG को वार्षिक ड्राइंग पावर निकालने की, धन निकालने की जो पावर होती है के साथ 3 वर्ष की अवधि हेतु 6 लाख की न्यूनतम ऋण स्वीकृत करेंगे। SHG के चुकौती रिपेमेंट और परफॉर्मेंस के आधार पर ड्राइंग पावर को वार्षिक तौर पर बढ़ाया जा सकता है और जो ये पावर है इसकी गणना निम्नानुसार की जा सकती है। पहले वर्ष के हेतु ड्राइंग पावर मौजूदा मूल निधि का 6 गुना या न्यूनतम 1 लाख जो भी अधिक हो, ये उसका पावर है।
द्वितीय वर्ष हेतु ड्राइंग पावर निकालने हेतु जो अधिकार होते हैं, समीक्षा वृद्धि के समय मौजूदा मूल निधि का 8 गुना या न्यूनतम 2 लाख जो भी हो दोनों में से उसको ले सकते हैं। तृतीय वर्ष हेतु जो पावर अधिकार हैं स्वयं सहायता समूह द्वारा तैयार किए जाते हैं और फेडरेशन सहायता एजेंसी द्वारा मूल्यांकित माइक्रो क्रेडिट प्लान या पिछले क्रेडिट रिकॉर्ड के आधार पर न्यूनतम 6 लाख रुपए का किया जाता है। चौथे वर्ष से ड्राइंग पावर स्वयं सहायता समूह द्वारा तैयार किए गए और फेडरेशन सहायता एजेंसी द्वारा मूल्यांकित माइक्रो क्रेडिट प्लान तथा पिछले क्रेडिट रिकॉर्ड के आधार पर 6 लाख से अधिक हो। मियादी ऋण, टर्म लोन जो बोलते हैं, पहले हमने CCL पढ़ा, अब टर्म लोन देखिए। टर्म लोन के मामले में बैंकों को सूचित किया जाता है कि वे ऋण राशि की स्वीकृत मात्राओं में निम्न अनुसार करेंगे। पहली मात्रा मौजूदा मूल निधि का 6 गुना या न्यूनतम 1 लाख जो भी अधिक हो कर सकते हैं। द्वितीय मात्रा मौजूदा मूल निधि का 8 गुना या न्यूनतम 2 लाख जो भी अधिक हो कर सकते हैं। तृतीय मात्रा स्वयं सहायता समूहों द्वारा तैयार किए गए और फेडरेशन सहायता एजेंसी द्वारा मूल्यांकित माइक्रो क्रेडिट प्लान या पिछले क्रेडिट रिकॉर्ड के आधार पर न्यूनतम 6 लाख रुपए तक दिया जा सकता है। और चौथा मात्रा स्वयं सहायता समूहों द्वारा तैयार किए गए और फेडरेशन सहायता एजेंसी द्वारा मूल्यांकित माइक्रो क्रेडिट प्लान तथा पिछले क्रेडिट रिकॉर्ड के आधार पर 6 लाख रुपए से अधिक ऋण दिया जा सकता है मियादी ऋण के रूप में। ब्याज सबवेंशन, इंटरेस्ट सबवेंशन क्या चीज़ होती है? महिलाओं के स्वयं सहायता समूहों द्वारा बैंक को वित्तीय संस्थाओं से लिए जाने वाले सभी क्रेडिट पर प्रति SHG अधिकतम 3 लाख रुपए के लिए बैंकों की उधार दर और 7% के बीच के अंतर को कवर करने के लिए दीनदयाल अंत्योदय योजना NRLM में ब्याज दर सबवेंशन का प्रावधान लागू है। होता क्या है ब्याज सबवेंशन? बैंक क्या करते हैं कि SHG पर लागू अपनी संबंधित उधार दर पर उधार देंगे। बैंक जो होते हैं अपनी जो संबंधित उधार दर है उस पर उधार देंगे। सभी महिला SHG Deendayal Antyodaya Yojana NRLM के अंतर्गत शीघ्र चुकौती करने पर ब्याज सबवेंशन के लिए पात्र होंगे। यदि वो शीघ्र अपने जो धन लिया गया है, ऋण लिया गया है, अगर चुका देती हैं तो ब्याज सबवेंशन छूट मिलती है। 3 लाख रुपए तक के ऋणों के लिए बैंक उधार दरों और 7% के बीच के अंतर को, जो अंतर होता है 5.5% की अधिकतम सीमा के अधीन को SRLM द्वारा सीधे SHG ऋण खातों में सबवेंशन कर दिया जाता है। लेकिन ये उनके लिए है जो चुकौती टाइम से करती हैं। और इसका परिचालन कौन करता है? SRLM करता है, राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन।
ऋण का उद्देश्य और चुकौती, purpose of loan and repayment. SHG द्वारा जो तैयार किए गए माइक्रो क्रेडिट प्लान है के आधार पर सदस्यों के मध्य ऋण राशि वितरित की जाएगी। सदस्यों द्वारा ऋण का उपयोग सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उच्च लागत वाले कर्ज की अदला बदली, किसी मकान की मरम्मत करानी है या निर्माण कराना है, शौचालय का निर्माण करना है या SHG के भीतर व्यक्तिगत सदस्यों द्वारा व्यवहार्य आजीविका प्राप्त करने हेतु कोई अपना स्वयं का स्वरोजगार करना है, यह सामूहिक व्यवहार गति के हेतु प्रयोग किया जाता है। इसका उद्देश्य यह है। नकदी ऋण सीमा CCL और मियादी ऋण हेतु चुकौती रीपेमेंट कैसे किया जाए। ऋण की पहली प्रथम मात्रा 24 से 36 महीनों में मासिक या तिमाही किस्त में चुकाई जाएगी, जो भी है, अधिकतर 24 से 36 महीनों के अंदर, यानी 3 साल के अंदर अंदर। ऋण की जो द्वितीय मात्रा है वो 36 से 48 महीनों में मासिक या तिमाही किस्त के रूप में चुकाई जाएगी। ऋण की जो तृतीय मात्रा है 48 से 60 महीनों में नकदी प्रवाह के आधार पर मासिक तिमाही किस्त में चुकाई जाएगी। ऋण की जो चतुर्थ मात्रा है 60 से 84 दिनों में नकदी प्रवाह के आधार पर मासिक या तिमाही किस्त पर चुकाई जाती है। जमानत एवं मार्जिन। SHG को 10 लाख रुपए तक की सीमा हेतु ना तो कोई कोलेटरल सिक्योरिटी देनी है, ना ही कोई मार्जिन लगाया जाता है। SHG के बचत बैंक खातों के विरुद्ध कोई ग्रहणाधिकार लाइन नहीं लगाया जाएगा तथा ऋण मंजूरी के समय जमा राशि के लिए कोई आग्रह रिक्वेस्ट ना किया जाए, किसी प्रकार का कोई लेन देन की बात ना की जाए, क्योंकि उद्देश्य इसका स्वयं सहायता समूह को मजबूत करना है, आगे बढ़ाना है। क्रेडिट उपरांत फॉलोअप। किसी भी ऋण देने के बाद किसी भी संस्था या व्यक्तिगत स्तर पर किसी को दिया जाए तो उसका फॉलोअप बड़ा मायने रखता है। SHG को प्रांतीय भाषाओं में ऋण पासबुक या खाता अकाउंट स्टेटमेंट जारी किए जाने चाहिए और उनको जो डिस्बर्स्ड लोन दिया गया है, ऋण उपलब्ध कराया गया है, सभी ब्यौरे स्वीकृत ऋण शर्तों पर ही लागू होने चाहिए और उनको यदि ज़रूरत पड़े तो उनको समझाया जाना चाहिए। SHG द्वारा किए गए प्रत्येक लेन देन पर पासबुक को अपडेट किया जाना चाहिए। ऋण के दस्तावेजीकरण तथा संवितरण के समय वित्तीय साक्षरता के एक भाग के रूप में शर्तों को स्पष्ट रूप से समझाना जरूरी है। बैंक शाखाएं एक पखवाड़े में ऐसा एक दिवस तय करें जिसे दिन स्टाफ फील्ड पर जा सके और SHG और फेडरेशन की बैठकों में उपस्थित हो सके, ताकि वे SHG के कार्य देख सकें, SHG बैठकों और कार्य निष्पादन की नियमितता का पता लगाया जा सके। क्योंकि ये भी स्वयं सहायता समूह भी एक कस्टमर हैं हमारे, उनको मजबूत किया जाना, उनकी आजीविका से जोड़ना भी समाज का उद्देश्य है। बैंक भी एक संस्था है जिसका सहयोग यदि मिले तो बैंक स्वयं सहायता समूह आगे बढ़ सकते हैं। धन्यवाद आपका बहुत बहुत। ये जानकारी अगर आप रखते हैं तो स्वयं सहायता समूहों को मजबूत किया जा सकता है।